Hi winners, I hope you all are well. Thank you so much for visiting my YouTube channel. This side Rajeev Anand. और आज हम लोग बात करेंगे फोटोशॉप डबल एक्सपोजर के बारे में। फोटोशॉप का डबल एक्सपोजर इफेक्ट्स क्या होते हैं और इनको कैसे प्रॉपर edit किया जाता है, कैसे template को फोटोशॉप के अंदर इंपोर्ट करके और उसके अंदर टेक्स्ट, डिजाइन एलिमेंट्स, इन सब के ऊपर कैसे प्रॉपर इफेक्ट्स डाले जाते हैं, कैसे लाइटिंग इफेक्ट्स को चेंज किया जाता है, कैसे लाइटिंग इफेक्ट्स को इंसर्ट किया जाता है। तो फोटोशॉप के इन सारे इफेक्ट्स को पूरा जानने के लिए मेरे साथ इस वीडियो ट्यूटोरियल में अंत तक बने रहें। Thank you so much. तो चलिए इस वीडियो में फोटोशॉप डबल एक्सपोजर की बात करते हैं और फोटोशॉप में डबल एक्सपोजर क्या होता है और उसको कैसे edit किया जाता है। तो आप देख सकते हैं ये डबल एक्सपोजर की मेरे पास प्रॉपर template है, Nature Double Exposure की template है। तो इस पर मैं क्लिक करता हूं और इसको डायरेक्ट फोटोशॉप पर ओपन कर लेते हैं। तो ये ओवरऑल मेरे पास जो है डबल एक्सपोजर की हुई प्रॉपर एक template आ गई। और इस template में देखिए ये सारी लेयर्स हैं, टेक्स्ट लेयर है, इमेज लेयर है, डिजाइन एलिमेंट लेयर है और बैकग्राउंड लेयर है। तो सबसे पहले हम लोग बैकग्राउंड लेयर रिमूव करके देखते हैं कि बैकग्राउंड का क्या इंपैक्ट है इसके ऊपर। तो जैसे ही मैंने बैकग्राउंड लेयर को रिमूव किया तो आप देख सकते हैं ये इमेज ही कंप्लीट ट्रांसपेरेंट हो जाती है। तो हम लोग इस बैकग्राउंड को रिमूव नहीं करते because transparent में ये बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगेगा। तो इसको हम प्रॉपर ऑन कर लेते हैं इस आई को। डिजाइन एलिमेंट्स की बात करें तो डिजाइन एलिमेंट्स में there are basically three points. तो अगर मैं फर्स्ट वाले डिजाइन एलिमेंट की आई को क्लोज करता हूं तो देखिए ये फर्स्ट डिजाइन एलिमेंट है, ये इस पॉइंट पर आपको दिख रहा है। ये सेकंड डिजाइन एलिमेंट है जो यहां पर आपको शो हो रहा है। और रेक्टेंगल वन, अगर मैं रेक्टेंगल वन की आई क्लोज करता हूं तो ये जो डार्क ग्रीन कलर का रेक्टेंगल है ये यहां से रिमूव हो जाता है। तो हम लोग इसकी आई को भी ओपन कर लेते हैं। और अब हम चलते हैं इमेज लेयर के अंदर। तो इमेज लेयर में देखते हैं, अगर मैं पूरी इमेज लेयर की आई को क्लोज कर देता हूं तो ये पूरी की पूरी जो डबल एक्सपोजर की इमेज है यही कंप्लीटली जो है वो ऑफ हो जाती है। तो इसको हम ऑन रख लेते हैं। और इसमें जो लाइटिंग इफेक्ट डाले गए हैं, सबसे पहले फ्लेयर की बात करते हैं। तो फ्लेयर को हम लोग पहले क्लोज करते हैं। तो ये देखिए आप ये फ्लेयर देख पा रहे होंगे। तो अगर मैं फ्लेयर को क्लोज कर रहा हूं तो फिर भी अच्छा हाईलाइट हो रहा है। तो फ्लेयर को हम लोग क्लोज ही रखते हैं। और ये जितने भी लाइटिंग इफेक्ट डाले गए हैं टॉप सेक्शन में, बॉटम सेक्शन में, तो एक एक बार सारी आईज को क्लोज और ओपन करके देखते हैं। ये ओपन ही ठीक लग रही है। ये देखिए अगर मैं इसको क्लोज करता हूं इस वाली आई को तो इससे और अच्छा इंपैक्ट आता है। तो इसको मैं ओपन क्लोज ही रखता हूं इस वाली आई को।
ये ठीक है, इसको ऐसे एज इट इज। और ये जो फोर्थ आई है इससे कुछ खास इंपैक्ट नहीं हो रहा बॉटम साइड में, तो हम लोग इसको ऑन ही रख लेते हैं। तो ये इमेज हो गई। टेक्स्ट लेयर की बात करें, अगर मैं पूरी की पूरी टेक्स्ट लेयर क्लोज कर देता हूं तो ये सारा जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है डबल एक्सपोजर पर ये सारा ही रिमूव हो गया। लेकिन अगर मैं टेक्स्ट लेयर में कुछ रखना चाहता हूं और जो प्राइसिंग है मैंने प्राइस को डिलीट कर दिया, ये जो प्राइसिंग गिवन है मैंने प्राइसिंग की आई को क्लोज कर दिया, तो यहां पर ये प्राइसिंग आई क्लोज हो गई। यहां पर देखिए जो आपको ये फेसबुक का प्रॉपर पेज का नोटिफिकेशन जो मिल रहा है, यहां पर फेसबुक पेज का जो यूआरएल है उस यूआरएल को भी अगर मुझे क्लोज करना हो तो इस वाली आई को भी मैं क्लोज कर देता हूं, तो ये फेसबुक पेज वाला जो लिंक था वो भी क्लोज हो गया। टाइटल, ये मेन टाइटल है फॉरेस्ट, तो अगर मैं मेन टाइटल को इस वाली पोजीशन से हटाकर कहीं और यूज करना चाहूं तो उसको बाद में करेंगे। फिलहाल ये डीजे वाली लेयर, मिडल ईस्ट और टॉप सेक्शन ये सारा रिमूव कर देते हैं। और ये जो हमारे पास टाइटल वाली लेयर है, इस टाइटल वाली लेयर को ही हम लोग यूज कर लेते हैं, क्योंकि ये हमारा शायद टाइटल लिखने में थोड़ा बेटर रहेगा। तो अब इसमें फॉरेस्ट वाइब, फ्राइडे, थर्ड मार्च, ये काफी कुछ इसमें लिखा हुआ है। तो फिलहाल मैं सिंपली अगर बाद में यूट्यूब वीडियो थंबनेल बनाना चाहूं तो यहां पर अगर मैं टाइटल वाली को भी क्लोज कर दूं तो आई थिंक ये ये ज्यादा बेटर लग रहा है। तो जितने लेयर्स को मुझे क्लोज करना था वो मैंने क्लोज किया, जिनको मुझे ओपन रखना था एज इट इज मैंने ओपन रखा। ये एक और रह गई थी तो इसको भी मैंने क्लोज कर दिया। तो ये प्रॉपर एक डबल एक्सपोजर इमेज जो है वो एडिट हो जाती है और इसमें हम लोगों ने कुछ खास किया भी नहीं है। सिंपली हम लोगों ने एनवाटो से template को डाउनलोड किया है, उसको इंपोर्ट किया फोटोशॉप के अंदर, और फोटोशॉप में इंपोर्ट करने के बाद जो हमें स्लाइटली चेंजेस करने थे वो स्लाइटली चेंजेस किए और फाइनली हमारी डबल एक्सपोजर की जो ये स्पेशल इफेक्ट है ये फोटोशॉप में रेडी होकर आ गया।